नमस्कार दोस्तों, आप सभी को नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएँ। दोस्तों, आप सभी को जिंदगी नई साल में जो भी आपकी जो मनोकामना है वो सभी पूर्ण हो, भगवान आपका साथ दे, हर आपका जो भी सपना है वो हम ये आशा करते हैं और भगवान से दुआ करते हैं हर चीज़ में आपको सफलता मिले। तो नई साल की बहुत बहुत आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएँ, बधाइयाँ हो। तो दोस्तों, हम आपके लिए इसी के साथ और एक खबर लेकर आए हैं। राजस्थान भर्ती 2019 रिलेटेड ये न्यूज़ है जो आज के न्यूज़पेपर की है, राजस्थान पत्रिका की है। तो दोस्तों, इसमें यहाँ पे देख सकते हैं, नए साल में अब नई भर्तियों पर निगाहें, आयोग जुटा तैयारी में। तो दोस्तों, अब यहाँ पे हम चलते हैं न्यूज़ पे। जैसा कि यहाँ पे लिख रखा है कि वर्ष 2019 की नई भर्तियों का इंतजार, नए साल में अब नई भर्तियों पर निगाहें, आयोग जुटा तैयारी में। तो दोस्तों, जैसे कि यहाँ पे लिख रखा है, मंजूरी मिलते ही आरपीएससी निकालेगा विज्ञापन। <clears throat> दोस्तों, यहाँ पर ये जो न्यूज़ है वो आज के न्यूज़पेपर की है और इसमें जो विभिन्न प्रकार की जो भर्ती हैं उनके बारे में संबंधित न्यूज़ है। यहाँ पे ये देख सकते हैं आप, आयोग RAS अधीन सेवा भर्ती परीक्षा और ये सब कुछ है। नजर नई भर्तियों पर यह भी एक न्यूज़ है और जनवरी से जून तक जो ये परीक्षाएं हैं वो भी सारी डिटेल हैं। इन सभी को हम यहाँ पर अब थोड़े जूम करके देखेंगे। तो दोस्तों, यहाँ से ये खबर है, मंजूरी मिलते ही आरपीएससी निकालेगा विज्ञापन। राजस्थान लोक सेवा आयोग को 2019 की नई भर्तियों का इंतजार है। नई भर्तियां अभ्यर्थना अभ्यर्थनाओं के लिए आयोग कार्मिक विभाग को पत्र भिजवा चुका है। मंजूरी मिलते ही आयोग भर्तियों के विज्ञापन जारी करेगा। आयोग RAS और अधीनस्थ सेवा भर्ती परीक्षा सहित कॉलेज लेक्चरर, स्कूल व्याख्याता भर्ती परीक्षा, कृषि कारागार, कनिष्ठ लेखाकार और अन्य भर्ती परीक्षाओं का आयोजन करवा रहा। तो दोस्तों, इसमें ये विभिन्न प्रकार की जो भर्तियां आने वाली हैं, इसके अंदर ये सारी भर्तियां हैं, जिसमें स्कूल व्याख्याता भी है, कृषि कारागार, कनिष्ठ लेखाकार भी है और कॉलेज लेक्चर की परीक्षा भी है। <clears throat> इसी के साथ यहाँ पर दोस्तों ये न्यूज़ में दे रखा है कि संबंधित विभाग और सरकार से अभ्यर्थना और पदों का वर्गीकरण मिलने के बाद कराई जाती हैं। साल 2018 में आयोग को विभिन्न विभागों के लिए अट्ठारह हज़ार भर्तियाँ मिली। आयोग ने बीते अगस्त से दिसंबर के बीच कई भर्ती परीक्षाएं आयोजित की थी और इसके अलावा जनवरी से जून 2019 के बीच कई प्रतियोगिता परीक्षाएं भी कराई जानी हैं। नज़र नई भर्तियों पर। तो दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं, जब ये भर्ती जो नई न्यूज़ है इसमें ये है, नज़रें नई भर्तियों पर। तो यहाँ पे इसमें जो 2019 में नई भर्तियाँ जो सरकार निकालेगी उन पर सभी की आयोग की नज़रें टिकी हुई हैं, जिसमें कर्म RAS है, अधीन सेवा और कॉलेज स्कूल व्याख्याता और अन्य सभी प्रकार की भर्तियाँ हैं। इसी के साथ <clears throat> कार्मिक विभाग से हरी झंडी मिलते ही आयोग तकनीकी परीक्षण कर भर्तियों के लिए ऑनलाइन आवेदन मांगेगा। जैसे जैसे आयोग अभ्यर्थना मिलेगी उन्हें नियमित कैलेंडर में शामिल किया जाएगा। इसके लिए आयोग ने तैयारियां शुरू कर दी हैं। आयोग अध्यक्ष दीपक उत्प्रेती ने सरकार और कर्मी विभाग के अधिकारियों से मुलाकात भी की है। तो दोस्तों, यहाँ पे ये जो लोकसभा के चुनाव के होते हुए शायद ये भर्तियाँ जो हैं विज्ञापन शायद फरवरी तक निकल जाने की पूरी पूरी संभावना रहेगी, क्योंकि मार्च में लोकसभा चुनाव को देखते हुए आचार संहिता लग जाएगी, तो सरकार फरवरी तक ये भर्ती परीक्षाएं करवा सकती है। और दोस्तों इसी के साथ ये यहाँ पे एक और है, जनवरी से जून तक ये परीक्षाएँ। दोस्तों जैसा कि आपको फिलहाल पता है कि जैसा कि जो फर्स्ट ग्रेड जो इनकी टीचर की परीक्षाएँ हैं जो पंद्रह से तेईस जनवरी तक होनी होनी है, और जिस पे कई लोग ये चल भी रहा है पेपर स्थगित करवाना, लेकिन दोस्तों शायद लगभग लगभग ये तय हो चुका है क्योंकि डेट नज़दीक आ गई, तो अब ये परीक्षा स्थगित शायद ही मुश्किल ही होगी। तो आप अपनी तैयारी में लगे रहो कंटिन्यू। पंद्रह से तेईस जनवरी तक शिक्षा विभाग जो प्राध्यापक भर्ती परीक्षा दो हज़ार अट्ठारह, उसके बाद में फिर संस्कृत जो शिक्षक सेकंड ग्रेड की वो पेपर होगा सत्रह से बीस फरवरी दो हज़ार उन्नीस तक। और इसी के साथ संस्कृत शिक्षा विभाग में व्याख्याता स्कूल भर्ती परीक्षा दो हज़ार अठारह आयोजन अप्रैल से मई, और सहायक वन संरक्षण और रेंज अधिकारी दो हज़ार अठारह आयोजन मई जून दो हज़ार उन्नीस में होगा। और इसी के साथ जो तो RAS की परीक्षा की जो मुख्य परीक्षा है वो भी दोस्तों जनवरी में होनी है, अट्ठाईस और उनतीस जनवरी दो हज़ार अठारह को। ये आयोग के अनुसार ये सारी न्यूज़ है दोस्तों, आज के न्यूज़पेपर की ये सारी खबरें हैं, पत्रिका पेपर है, अजमेर का पेपर है दोस्तों ये। और इसी के साथ दोस्तों अब यहाँ से जुड़ी हुई जो अगली खबर है वो है पटवारी भर्ती परीक्षा दो हज़ार पंद्रह से प्रतिरक्षित अभ्यर्थियों की खुल सकती है किस्मत। तो दोस्तों जैसा कि यहाँ पे आप देख रहे हैं सिक्सटी प्रतिशत से नहीं इच्छुक मंडल चयन बोर्ड को भेजेगा उपस्थित अभ्यर्थियों की सूची। तो दोस्तों अभी तक जो विद्यार्थियों को चयनित पटवारी के जो दस्तावेजों के लिए जो स्टूडेंट बुलाए तो उनमें लगभग सिक्सटी प्रतिशत पटवारियों के स्थान अब भी प्रतीक्षा सूची में शामिल पटवारियों की किस्मत खुल सकती है। <clears throat> दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं कि राजस्व मंडल प्रशासन ऐसे अनुपस्थित पटवारियों की सूची कर्मचारी चयन बोर्ड को भेजेगा। रिक्त पदों की भर्ती के लिए बोर्ड अब प्रतीक्षा सूची में से अभ्यर्थियों को चयनित कर सकता है। पटवारी भर्ती परीक्षा दो हज़ार पंद्रह के लिए अभ्यर्थियों में अरुचि को देखते हुए दस्तावेजों की जांच के लिए पर्याप्त अवसर देने के बावजूद अंतिम दिन अट्ठाईस दिसंबर तक मात्र एक सौ उनसठ चयनित अभ्यर्थियों ने ही अपने दस्तावेजों की जाँच कराई है। करीब साठ प्रतिशत अभ्यर्थी अपने दस्तावेजों की जाँच कराने नहीं पहुंचे। निबंध विनीता श्रीवास्तव ने बताया है कि भर्ती के आठवें चरण में राजस्व मंडल प्रशासन के पास तीन सौ क्षेत्र में से, दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं तीन सौ क्षेत्र में से मात्र एक सौ उनसठ चयनित पटवारी दस्तावेज जांच कराने पहुंचे थे। जानकारों का कहना है कि तीन से चार वर्ष भर्ती प्रक्रिया पूरी होने में लगते हैं। इसके चलते अभ्यर्थी अन्य परीक्षाओं की ओर आकर्षित होने लगे। इन कारणों के चलते पटवारी भर्ती में तीन चार साल पद रिक्त, तीन चार साल से पद रिक्त रह जाते हैं। उप निबंधक सुरेश सिंधी ने बताया कि पटवार भर्ती परीक्षा दो हज़ार पंद्रह में कुल चार सौ चालीस पदों पर भर्ती की जानी है। पूर्व में सात चरणों परीक्षा तीन माह से दस्तावेज सत्यापन का कार्य किया गया। ये दोस्तों यहाँ चौवालीस सौ पदों पर भर्ती की जानी थी जो चार सौ चालीस है, लेकिन इसमें मात्र फोर्टी प्रतिशत चयनित पटवारी ही दस्तावेजों की जाँच कराने पहुंचे हैं। तो दोस्तों पटवारियों की एक और वेटिंग लिस्ट शायद निकल सकती है, और नहीं निकलेगी तो उसके बाद में जो ये बची हुई हैं ये जो नेक्स्ट वैकेंसी पटवारी की आएगी उसमें जोड़ के और जल्दी पटवारी की भर्ती भी जल्दी निकल सकती है। तो दोस्तों ये आज की न्यूज़ है। तो ये आपके लिए लोकसभा चुनाव को देखते हुए शायद ये भर्तियाँ सारी फरवरी माह तक ये इनके विज्ञापन निकल सकते हैं। तो दोस्तों, हम आशा करते हैं ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई हुई होगी। और दोस्तों, अभी तक अगर आप चैनल पर विजिट करने वाले नए हों तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे जो भी नई भर्तियों की जो भी संबंधित सूचना होगी हम आप तक पहुंचा देंगे। बेल आइकन को भी दबा लें, नोटिफिकेशन ऑन कर लें, जैसे जैसे जो जो न्यूज आएगी वो सबसे पहले आप तक पहुंच जाएगी। हम आशा करते हैं ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई हुई होगी। दोस्तों के साथ भी शेयर करें, लाइक करें। धन्यवाद दोस्तों।